अतीक के आतंक की कहानी तो बहुत सारी सुनी होगी, लेकिन क्या किसी ने अतीक से लोहा भी लिया? आपको सुनकर हैरानी होगी, कुछ चंद पुलिस के ऐसे ऑफिसर थे जिन्होंने अतीक को उनके घुटनों पर लाया। उनमें से एक है पूर्व आईपीएस ऑफिसर राजेश पांडे जी, जो एसटीएफ के फाउंडर मेंबर भी रहे हैं उत्तर प्रदेश में। हमारे साथ राजेश जी हैं। सर, एक बात बताएं कि आप जब लखनऊ में थे तो किस तरह की ऐसी घटना हुई थी जिसमें अतीक को घुटने टेकने पड़े थे?
देखिए, बात ये 2016 की है और 2015 की है, नॉट 16, और तारीख थी उस दिन 14 अगस्त। मैं एसएसपी लखनऊ था, हमारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे राजशेखर साहब, जो आज की तारीख में कानपुर डिवीज़न के कमिश्नर हैं, और मेरे बहुत ही सीनियर आईएएस अफसर यहाँ यूपी गवर्नमेंट में, जो मेरे कलेक्टर रहे थे, उन्होंने मुझे फ़ोन किया। उन्होंने कहा कि राजेश, एक यहाँ के बहुत बड़े व्यापारी हैं और उनकी ज़मीन पर Atiq Ahmed ने कब्ज़ा किया है या कब्ज़ा कर रहा है, करने वाला है, या लोग पहुँच गए हैं। भाई ये बात तो गलत है, तुम इसको तुरंत दिखवाओ। मैंने कहा साहब उनको अगर भेज देते तो मैं पूरी डिटेल उनसे ले लेता। वो बेचारे भागते हुए आए, गुरनानी साहब थे और यहाँ के बहुत ही प्रतिष्ठित लोगों में उनका नाम है। सुगनामल उनकी, उनका जो शोरूम है हज़रतगंज में भी है, मुख्य हज़रतगंज में, और एक अमीनाबाद में भी है। सुशील गुरनानी साहब आए, लेकिन इतना भयाक्रांत थे वो कि भीतर जो उन्होंने मिलने वाली जो पर्ची भिजवाते हैं बाहर, पीआरओ ने दिया होगा कागज़, उसमें उन्होंने अपना नाम नहीं लिखा, उन्होंने सिर्फ केयर ऑफ उस अफसर का नाम लिखा। खैर बुलाया, उनसे पूछा, बहुत देर तक बोल नहीं पाए वो। फिर उन्होंने बताया कि साहब पीजीआई के पास हमारी एक लैंड थी जो बीसों साल पहले मैंने खरीदी थी, और कभी ऐसी कोई बात नहीं हुई कि मुझे इसका डर हो कि कोई कब्ज़ा कर लेगा। वहाँ आसपास सारे लोग जानते थे कि साहब ये सुगनामल वालों की ज़मीन है। आज मुझे अड़ोस पड़ोस से किसी ने फ़ोन किया कि साहब क्या आप मकान बनवाना शुरू कर रहे हैं? जब मैंने मना किया कि नहीं ऐसा तो नहीं, बोले आपकी ज़मीन पर ढेर सारी गाड़ियों में बहुत ढेर सारे असलहे वाले और कुछ बिल्डिंग मटेरियल उतर रहा है। तो मैं फ़ौरन अपने भाई को लेके बाकी लोगों को लेके मौके पे पहुंचा। मैं अपने कागज़ पत्र सब ले गया था, फाइल में रखा था। वहाँ जो लोग थे हमने कहा भाई आप लोग कैसे आए हैं, ये मेरी ज़मीन है। तो इसके पहले कि अतीक कुछ बोलता, दो चार लोग जो वहाँ खड़े थे बोले अब चले जाओ यहाँ से, जब थी तुम्हारी तब थी, अब ये तुम्हारी ज़मीन नहीं रहेगी। उसने कहा साहब कागज़ है हमारे पास इसके, कैसे नहीं रहेगी, आपके पास क्या कागज़ है? तो उसको धमका दिया, वो बेचारे भाग के चले आए। इतनी बात सुनी तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, मैं अपने एसओ से पूछता हूँ। तो एसओ पीजीआई थे विनोद यादव, अब भी वो किसी थाने में इंचार्ज है बाराबंकी में। मैंने उससे पूछा कि एक सज्जन आए हैं, वो ऐसी ऐसी बात बता रहे हैं, क्या Atiq Ahmed वहाँ आया है तुम्हारे थाना क्षेत्र में कहीं?
इसने कहा साहब मुझे पता नहीं, मैं अभी दस मिनट में बता रहा हूँ। पास की बात थी, थाने से निकला, पहुँच गया। पहुँचने के बाद उसने बताया कि साहब बात बिल्कुल सही है, तमाम गाड़ियाँ हैं, लग्जरी गाड़ियाँ, तमाम लोग हैं जो असलहे लिए हुए हैं, लेकिन अतीक अभी भी पाँच मिनट पहले चला गया, ये मुझको जानकारी है। उसने कहा करना क्या चाहिए? तो मैंने जब उसने बता दिया, हमने कहा ठीक है, मैं गुरनानी साहब को आपके पास भेज रहा हूँ, उनके पास कागज़ पत्तर है, आप वहीं तहसील से किसी को बुलवा लीजिए, किसी रेवेन्यू अफसर को, नायब तहसीलदार हो, लेखपाल हो, और उस कागज़ को देख के, अपने रिकॉर्ड्स देख के बताए कि इनका जो क्लेम है कि हमारी है वो सही है कि नहीं है। तो गुरनानी ने कहा साहब मैं जाऊंगा कहीं नहीं, और वहीं आप पीजीआई में वो सब लोग प्लॉट पे हमारे हैं, आप मुझे थाने भेज देंगे, हो सकता है वो थाने पे भी पहुंचे हुए हों, तो साहब हम वहाँ नहीं जाएंगे। मैंने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को फ़ोन किया, राजशेखर साहब को। मैंने कहा साहब ऐसी ऐसी बात हो, ऐसा लगता है कि Atiq Ahmed जो है वो किसी कब्ज़े के सिलसिले में आया है और ज़मीन सुगना मल वालों की है। तो उन्होंने कहा ऐसा करो मेरे पास भेज दो, बल्कि वहीं की एक टीम हमारे पास आई है, मैं अभी उसको दिखवा लेता हूँ। ये भाग के गए, डीएम साहब को पूरी बात बताई उन्होंने, कागज़ दिखाए, वो टीम उनकी रेवेन्यू की आई थी, कोई नायब तहसीलदार थे, उन्होंने देखा, उन्होंने कहा सब कागज़ एकदम सही है, इनके कंप्लीट हैं, पुरानी रजिस्ट्री है, पुरानी जगह है, इसमें प्राइमा फेसी ऐसा नहीं लगता है कि इसमें कोई गड़बड़ है। तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, आप इनके साथ चले जाइए, मौके पे नाप दीजिए, डिमार्केट कर दीजिए, फिर हमको बताइए। विनोद को मैंने बताया कि रेवेन्यू वाले जा रहे हैं नाप, उसने कहा सब थोड़ी फोर्स और भेज दीजिए, ये लोग ज़्यादा लोग हैं। मैंने एक, एक प्लाटून पीएसी उसको भेजी, दो एसओ उसको भेज दिया, पर्याप्त संख्या हो गई। ये लोग जब नापने के लिए पहुँचे तो उसने विरोध शुरू किया, कैसे आ गए, फलाना आ गया, ढिकाना आ गया, कौन है। तो बहरहाल उसने कहा कि भाई ये बिना नापे यहाँ से नहीं जाएंगे। रेवेन्यू वाले ने नाप दिया, डिमार्केट कर दिया और ये कह दिया कि जो सुशील बता रहे हैं, गुरनानी साहब जो बता रहे हैं, ये बिल्कुल वही ज़मीन है और इन्हीं की है। मुझसे उसने, हमने कहा अब जब ये तय हो गया कि इनकी ज़मीन है, वो लोग गलत कर रहे हैं, आप इनके खिलाफ मुकदमा लिखिए, इन्हें जेल भेजिए, इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करिए। इस बीच में संभवतः उसके पास भी कहीं से कोई फ़ोन आ गया होगा, उसने कहा साहब वो ऐसा है वैसा है। मैंने कहा आपको जो कहा जाए वो करिए, नहीं कर सकते हैं मैं अभी एसपी सिटी को या सीओ को भेजता हूँ। खैर उसने उनको वहाँ बताया कि साहब अब आप लोग चले जाइए, अब रेवेन्यू वालों ने बता दिया आपकी ज़मीन नहीं है, चले जाइए, नहीं मुकदमा कायम करूँगा। खैर वो वहाँ से चले गए। उन्होंने बात की अतीक से। अतीक इस बात से इतना, जिसको कहते हैं ना कि इतना आग बबूला हो गया, इतना एकदम जैसे बौरा जाता है आदमी, बौरा गया कि अपने पूरे लाव लश्कर के साथ सुशील गुरनानी साहब का एक होटल है, एसएसपी आवास से बहुत दूर नहीं है, 500 मीटर पर होगा, और आरिफ कैसल एक बड़ा एस्टेब्लिश्ड होटल है, उसी के बगल में इनका होटल है सिल्वरेट।
वो धड़धड़ाता हुआ पूछता हुआ कहाँ पे हैं, पता लगा गुरनानी साहब होटल में गए हैं, किसी के साथ मीटिंग है। वो भीतर घुस गया। रिसेप्शन पे लड़कियाँ थीं, जैसे होटल के स्टाफ होते हैं, सब घबरा गए। उसने चारों तरफ सिर घुमा के देखा तो उसमें सीसीटीवी लगे हुए थे। उसने कहा इसको फ़ौरन बंद कर दो, नहीं एक एक गोली सब कैमरे पे लगेगी, सब नीचे आ जाएंगे। तो खैर घबरा के उन्होंने बंद भी कर दिया। और उन्होंने कहा कि अब फ़ोटो खींच लो जितनी फ़ोटो खींचनी हो, और जिसको देना हो दे आओ। तमाम पॉलिटिकल लोगों के नाम लिए उसने, तमाम अधिकारियों के नाम लिए, जाओ दे आना। और कहा कि ऐसा है, कल तक ये तुम्हारी ज़मीन थी, लेकिन आज से ये ज़मीन अतीक की है। सिर्फ तुमको ये बताने आए हैं कि दोबारा कभी उस ज़मीन पे चले मत जाना, और न वहाँ पुलिस पहुँचे, नहीं तुम जानो तुम्हारा परिवार जाने, मेरे पास तुम्हारा पूरा, इस तरह की बातें जो धमकी वाली होती हैं वो की। खैर करके वो चले गए। थोड़ी बहुत जो फुटेज थी वो लेके गुरनानी साहब फिर भाग के मेरे पास आए, साहब ये तो गजब हो गया, अब क्या करना चाहिए मुझे। तो मैंने कहा प्लेन एंड सिंपल, आप ये फुटेज हमें दे दीजिए और मैं इंस्पेक्टर हजरतगंज को बुला देता हूँ और मुकदमा लिखा दीजिए। उसने कहा साहब मैं किसी कीमत पे मुकदमा नहीं लिखवाऊँगा, आप आज हैं कल चले जाएंगे, और साहब ये हम इनसे लड़ नहीं पाएंगे, ये इनका नाम और मैंने सब पता कर लिया है, साहब मेरी औकात नहीं इनसे लड़ने की। तो हमने कहा लेकिन कार्रवाई करनी पड़ेगी ना, तो आप ऐसा करिए फुटेज हमें दे दीजिए, हम आ, किसी से मुकदमा। बोले साहब हम फुटेज भी नहीं देंगे क्योंकि हमारे होटल का फुटेज है, पता लग जाएगा और हमारी ऐसी तैसी हो जाएगी। वो फुटेज भी उन्होंने ले लिया, मुकदमा भी नहीं लिखाया। खैर डीएम साहब से मैंने बात की कि साहब ये अति हो गई है, तो उन्होंने कहा ऐसा करते हैं हम फिर से रेवेन्यू की टीम भेजते हैं, ये सोलह अगस्त अगस्त की बात है, और आप ऐसा करिए कि वहाँ पूरी टीम रहेगी, फोर्स लगाइए, इनकी बाउंड्री बनवा देते हैं, नहीं तो आज वो आप हटा देंगे, कल को फिर रात में बनाना शुरू कर देंगे, या इनके साथ कोई बदतमीज़ी कर देंगे, क्या फ़ायदा होगा इससे, बना ही लिया एक बार तो ना आप कुछ कर पाएंगे ना हम कुछ कर पाएंगे, इसलिए बेहतर ये है कि तो फिर लग के हम लोगों ने वो बनाया। बहरहाल उनके पास भी कुछ पॉलिटिकल फ़ोन आए होंगे, कुछ अधिकारियों के फ़ोन आए होंगे, लेकिन हम लोगों ने बैठ के डिसाइड डिसाइड कर लिया था पहले ही कि अब हम इसमें ज़रा सा भी दाएं बाएं जाने की कोई गुंजाइश नहीं है, ये जिसकी है उसी की रहेगी, जिसकी है उसी की रहेगी, ये किसी दूसरे की आ, को नहीं मिल सकती है। और अतीक ज़्यादा करेंगे मुकदमा लिखेंगे, उन्हें हम बंद करेंगे। और फिर एसओ ने भी, फिर मौके पे सीओ भी गए, एसपी सिटी भी गए, और उन्होंने बताया कि अगर दोबारा इस ज़मीन पे कोई आ गया तो बहुत बुरा हाल करेगी पुलिस यहाँ पर। और फिर वो गया तो फिर आज तक लौट के नहीं आया उस ज़मीन पर। बहरहाल आप गुरनानी साहब भी समय मौजूद हैं, बड़े संभ्रांत विनम्र व्यक्ति हैं, आज भी उसको याद करते हैं। अच्छा, उसके चार छः दस दिन बाद फिर हम लोगों को हुआ कि कल कोई ये उपद्रव करेगा, पॉलिटिकल उपद्रव करेगा, और उनसे वीडियो फुटेज मांगी। गुरनानी साहब वो फुटेज दे दीजिए। उनका साहब मैंने जला दी, हम नहीं चाहते हैं कि साहब ये हमारे यहाँ से जाए और पता लग जाए उसको, तो हम तो नहीं झेल पाएंगे उसको। ये खौफ था, ये खौफ की डिग्री थी। बड़ा आदमी, रिसोर्सफुल आदमी, मतलब बड़े व्यापारियों में उसका शुमार है लखनऊ के, जिसके यहाँ जिसके दरवाजे खड़ा हो जाएगा वो भी पैरवी करेगा। लेकिन हथियार डाल दिए, नहीं लिखाया मुकदमा तो नहीं लिखाया। लेकिन हमको और राजशेखर साहब को हृदय से ये संतोष हुआ कि हम लोगों ने इसकी जेन्युइन चीज़ इसके पास रहने दी और उसको यहाँ से खदेड़ दिया ताकि वो दोबारा यहाँ ना आ सके।
एक तरह से कह सकते हैं कि उस ज़माने में लखनऊ में वो पैठ नहीं बना पाया जब तक आप थे।
नहीं बना पाया, नहीं बना पाया। और बल्कि मैं ये भी कह सकता हूँ कि उसके बाद भी कभी वो और कोई पैठ बना ही नहीं पाया। बाकी लोगों ने बनाया और दूर दूर से आके यहाँ बना लिया, लेकिन अतीक ने फिर लखनऊ में कभी भी किसी भी प्रॉपर्टी पर आंख लगाने की भी ज़रूरत नहीं की।
कहते हैं ज़मीन उसकी कमज़ोरी थी, ज़मीन, महंगी गाड़ी और विदेशी कुत्ते उसे बहुत पसंद थे और जिस ज़मीन पे वो पैर रख देता था वो उसकी हो जाती थी, ऐसा बोला जाता, इतना रसूख था। तो आपको लगता है कि प्रयागराज से निकल कर वो लखनऊ में भी ऐसा कुछ करना चाहता था?
बिल्कुल करना चाहता था। मैंने बताया आपको कि आप वहाँ के लोगों से पूछिए, आप जो करेली में हैं, खुलदाबाद में हैं, चकिया में हैं, धूमनगंज में हैं, वहाँ के लोगों से पूछिए अगर आप लखनऊ जाइए, कौन बचा है जिस पर उंगली रख दी वो ज़मीन। और इस ज़मीन के धंधे में ही उसका झगड़ा शुरू हुआ और जो जो रास्ते में आता गया उन सबको निपटाया उसने, जो जो रास्ते में आया। यही काम चांद बाबा करता था। 89 में जब इलेक्शन में दोनों आमने सामने हुए, यही झगड़ा था कि हम तुम कैसे ज़मीन पे कब्जा करोगे जब हम हमारा इलाका है तो। और फिर उससे गोलियां चलीं, उसकी हत्या हुई, ये जीत कर विधायक हो गया। और फिर अपने फाद, फादर को इसने लॉन्च किया 2003 में, एक सरफराज नाम के आदमी को गोली आ, मारी गई, मर गया, जिसमें इसके फादर गए थे। उनके आसपास भी भीड़ लगने लगी कि अरे ये भी हमारा काम करा सकते हैं। 2005 में जब ये पहली बार इसको राजनीतिक शिकस्त हुई, राजू पाल ने अशरफ को हरा दिया, तो राजू पाल की जिस तरह हत्या हुई थी, नहीं था उस समय सीसीटीवी का दौर, नहीं था उस समय मोबाइल में इसका दौर, तो जिस तरह से ये सीसीटीवी में umesh pal की हत्या आई है, इससे बहुत वीभत्स हत्या उसको दौड़ा। कहते तो ये हैं कि टेम्पो में उसकी लाश को ले जा रहे थे, हॉस्पिटल ले जाते थे, ले जा रहे थे, आगे से रोक के उसकी नब्ज टटोलते थे कि जिंदा है कि मर गया, तब फिर गोली मारते थे। ऐसी वीभत्स हत्या की। आप पूछे वहाँ तमाम किस्से कहानी है। उसके बाद 2018 और 18 के आसपास जब इसकी, इसके प्रभुत्व को धीरे धीरे कम करना शुरू किया पुलिस ने, प्रशासन ने, शासन ने, तो इसे लगा कि अब तो हमारा फ़ोन उठाना लोग बंद कर रहे हैं, तो इसने अपने बेटे को लॉन्च किया।
असद को।
असद को, असद से लीड करा के वो कराया। और ये जानते हुए भी कि वहाँ बीसों सीसीटीवी लगे हुए हैं, रंजिश थी umesh pal से, वहीं पर उसके ऊपर हमला हुआ था, वहीं से उसकी किडनैपिंग हुई थी, मुकदमे चल रहे थे, रैकी की थी, और क्या देखा नहीं होगा कि यहाँ बीस बीस उसने भी अपने बचाव में सारे इंतज़ाम कर रखे थे। ये सब जानते हुए भी दिन दहाड़े ये ऐसा काम किया गया ताकि इनकी रिट फिर से बरकरार हो, इनका वर्चस्व फिर से कायम हो।
मतलब इसी बहाने अपने बेटे को लॉन्च करना चाहता था।
लॉन्च कर रहा था वो, तो लॉन्चिंग पैड है। अपने को किया, अपने बाप को किया, अपने भाई को किया, फिर ऐसा लगा कि बहुत साल हो गए जेल में लोग अब कम सुन रहे हैं हमारी, अपने बेटे को किया। खैर एक दुर्दांत का अंत हुआ और अब उस इलाके के लोगों ने ज़रूर राहत की सांस ली होगी।
बतौर पुलिस में आपने रहा है, पुलिसिया सिस्टम को देखा है, कितनी बड़ी सफलता आप इसे मानते हैं जो पूरी घटना हुई है, खास करके जिस तरह से उनके बेटे का, उसके बेटे का इनकाउंटर हुआ और भी लोगों को पकड़ा गया, ये क्या पहले संभव था?
नहीं, बिल्कुल संभव नहीं था भाई। देखिए, कोई एक दिन का खड़ा हुआ साम्राज्य नहीं है ये, चालीस साल में उसने खड़ा किया है ये साम्राज्य, एक दो दिन का नहीं है। कितना, कितने उसके मेंबर्स हैं, कितने लोग हैं, कितना कनाइवेंस है उसमें सरकारी डिपार्टमेंट्स का, जिसमें पुलिस भी शामिल है, जेल के ऑफिशियल्स भी शामिल हैं, वकीलों की पूरी फौज है। तो इन सबको इकट्ठा करके, ये तो देखिए गेम चेंजर कह लें या यू वो कह लें, टर्निंग पॉइंट कह लें। जिस दिन विधानसभा में माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि मैं इस माफिया को मिट्टी में मिला दूंगा, on the floor house, floor of house कहा, ऑन रिकॉर्ड कहा, तो मैसेज तो डाउन the line circulate हुआ ना। क्या एजेंसीज, क्या पुलिस, सब ने उस पर काम करना शुरू किया। और फिर यूपी पुलिस का इतिहास रहा है, हमने डकैतों की पूरी संतति को ख़त्म कर दिया, चंबल डकैत विहीन हो गया, ऑर्गेनाइज क्राइम को एसटीएफ ने ख़त्म कर दिया। मैं, मुझे इतना फ़ख्र होता है, मैं एसटीएफ का फाउंडर मेंबर हूँ। उस ज़माने में जब सिर्फ तीन लोगों का रिक्रूटमेंट हुआ तब से, और उसके बाद एसटीएफ ने जो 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 किया, देश भर में नाम हुआ। तो फिर उससे बच के कहाँ जाएंगे आप? ढूंढा, और फिर जब ढूंढेंगे, पीछा करेंगे, उनको भी पता है कि पुलिस नज़दीक पहुंचेगी तो क्या करेगी, उन्होंने भी वही किया जो हमेशा करते आए हैं। तो पुलिस तो अपने बचाव में गोली चलाएगी चलाएगी। तो पहले संभव नहीं था, लेकिन अब संभव हो गया।
अभी भी कुछ लोग फरार चल रहे हैं जिसमें गुड्डू मुस्लिम शामिल है, शाइस्ता शामिल है, साबिर शामिल है, तो आपको लगता है कि, कि पुलिस जल्दी उन तक पहुंच पाएगी?
बिल्कुल पहुंचेगी, सौ फीसदी पहुंचेगी। कितना भागेंगे?
भाई ये भी तो चालीस दिन भागे थे, और तब कितनों कितनों ने क्रिटिसाइज़ किया था यूपी पुलिस को, सब चालीस दिन हो गया कुछ हाथ नहीं आया, मुख्यमंत्री जी ने ऐसा कह दिया था तब भी कुछ नहीं कर रही है पुलिस, दुनिया भर की बातें थी। लेकिन पहुंची और फिर पहुंचेगी, कहाँ भागेंगे?
सोलह सौ करोड़ का साम्राज्य उसने खड़ा किया था और उस साम्राज्य को खड़ा करने के पीछे मकसद सिर्फ एक ही था, आपको ही पता है। तो आपको लगता है कि पुलिस प्रशासन में भी कुछ लोग ऐसे थे जिसने अपने अपने स्तर पर उस साम्राज्य को उस समय भी ध्वस्त करने की कोशिश की, लेकिन चूंकि उसका खौफ इतना ज़्यादा था, उसका सिस्टम इतना पावरफुल था कि चाह के भी कोई बहुत कुछ बिगाड़ नहीं पाया एक समय में।
देखिए, बहुत से लोगों ने कोशिश की। एक अधिकारी हैं हम लोग से सीनियर हैं, लालजी शुक्ला साहब, एक एक दिन में उन्होंने सत्तर सत्तर मुकदमे कायम किए इसके खिलाफ, तमाम जितनी शिकायतें थी उस पर मुकदमे कायम किए, बड़ी कोशिश की। लेकिन अब आप ये सोचिए कि वो पांच बार का विधायक, एक बार का सांसद, उसे फ्रीडम थी किसी से बात करने के लिए, अपने पॉलिटिकल लोगों से, अधिकारियों से धमकाना चमकाना, ये सब वो कर सकता था और यही करके हमेशा बचता रहा और उसकी हिम्मत बढ़ती रही।
सपा सरकार एक तरह से कहीं संरक्षित की उसको, क्योंकि बेखौफ होकर उस समय उसने काम किया एक तरह।
देखिए, कोई भी सरकार रही हो, ये तो वो सरकार थी जिसके बारे में आरोप सबने लगाए और प्रमाण सहित लगाए, लेकिन चालीस साल में खाली एक ही सरकार नहीं रही है, बहुत सी सरकारें नहीं हैं। और इतना खौफ था भाई, अब तो पुलिस वालों से साठगांठ साबित हो गई, आपने भी देख लिया, पच्चीस तीस पुलिस वाले ट्रांसफ़र भी हुए, बर्खास्त भी हुए, सस्पेंड भी हुए, जेल वाले, जेल सुप्रिंटेंडेंट। भाई ऐसा कैसे हो सकता था कि यहाँ मोहित अग्रवाल को वीडियो कॉल से बुलाया गया, देवरिया के जेल में उसे पीटा गया, उसकी ज़मीन लिखा ली गई, मकान लिखा लिया गया, तो उसे कहीं ना कहीं से मोबाइल मिल रहा था, तो उनकी साठगांठ उजा, उजागर हुई। तो ये एक पूरा जैसे होता है ना कि माफिया कोई अकेले एक एकला चलो वाला नहीं होता है, वो तो पूरा सिस्टम डेवलप करता है, पूरा सारे लोग उससे जुड़ते हैं, लालच में या भय में, दोनों चीज़ें हैं। इस तरह उसने इतना बड़ा साम्राज्य खड़ा किया।
अभी भी उसके साम्राज्य में उसके बेटे हैं, चार बेटे बचे हुए हैं, उसकी पत्नी है।
जी
आपको लगता है कि दोबारा से कोई Atiq Ahmed उसमें से पैदा होने की कोशिश करेगा क्या?
देखिए, कोई कोशिश कर ले, लेकिन ये उस ज़माने की बात है, मुकदमे उस समय कब छूटते थे, न उस समय सीसीटीवी थी, न मोबाइल फ़ोन था, न जीपीएस लोकेशन थी, पुलिस के पास कोई इन्वेस्टिगेशन की मॉडर्न टूल्स नहीं थे, कुछ नहीं था। गवाह कोर्ट तक पहुंचते नहीं थे, जो पहुंचे वो होस्टाइल हो गए, कंप्रोमाइज़ हो गए, अदालतें कुछ नहीं कर सकती थी, उनके पास सबूत नहीं थे, छूटता चला गया, मन बढ़ता गया। अब ऐसा नहीं है, अब अगर कोई कोशिश करेगा, अब देखिए umesh pal में, वो तो उसने पुराना दिन ही समझ के किया कि कोई क्या करेगा, मैं तो करता आ रहा हूँ, लेकिन क्या हुआ, इतने इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस हैं, कि किसी को कोई शक शुबा किसी ने नहीं कहा कि नहीं साहब ये पुलिस झूठा फंसा रही है। अरे शक्ल दिखाई दे रही है तुम्हारी, कैसे झूठा फंसा देगी पुलिस?
पिछली बार जब उसको जे प्रयागराज के एमपी एमएलए कोर्ट में पेश किया जा रहा था तो लोग उसके खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे, फांसी देने से लेकर तमाम तरह की चीज़ें। इस बार तो जूता तक फेंका गया था। तो आपको लगता है कि लोगों में अतीक का जो खौफ था वो कहीं ना कहीं वो खौफ अब ख़त्म हो चुका था और इसके पीछे पुलिसिया कार्रवाई ही थी?
बिल्कुल, पुलिसिया कार्रवाई की वजह से लोगों में, जिसको वो कहते हैं, बल मिला लोगों को, लोग खड़े होने शुरू हुए, लोगों ने शिकायत करनी शुरू की। उसी कैंपस में जहाँ ये जैसे कहते हैं ना गुजर जाता था, लोग उधर मुंह कर लेते थे कि देख न ले, ये नज़र न पड़ जाए। वहीं लोगों ने मुर्दाबाद के और फांसी देने के नारे लगाए थे। वीडियो सब जगह सारे सोशल मीडिया पे है। तो खौफ तो कम हो ही रहा है, और अब के बाद अब जो हुआ है उसके बाद तो बिल्कुल कम हो जाएगा। होंगे इनके जो लड़के बच्चे आगे अगर कोशिश करेंगे तो उसको पुलिस उस तरह से निपटेगी।
चलिए, ये थे राजेश पांडे जी, जिनका साफ कहना था कि वक्त वक्त की बात है। एक वक्त था जब कोई उसके खिलाफ लड़ने की जुगत नहीं उठाता था, हिम्मत नहीं करता था। उस समय इन्होंने वह काम कर दिखाया था जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी और अतीक के साम्राज्य को लखनऊ में फैलने से रोका था। आज स्थिति यह है कि अतीक के खिलाफ उसके शहर में भी लोग आवाज़ उठा रहे हैं। निश्चित रूप से आतंक के खिलाफ जो योगी सरकार की चोट है वो दिख रही है और उसका असर भी उत्तर प्रदेश में दिख रहा है। कैमरामैन विजय ममगन के साथ कुमार कुंदन, TV9 Bharatvarsh, लखनऊ।